किसान भाइयों, अगर आपको पौधे का ग्रोथ बढ़ाना है, पौधे में तेज़ी से फुटवर्क लाना है तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किस प्रकार से आप कौन सी दवा का प्रयोग करके पौधे में तेज़ी से फुटवर्क ला सकते हो, तेज़ी से ग्रोथ बढ़ा सकते हो, बहुत ही अच्छी क्वालिटी में हरियाली ला सकते हो। तो इस वीडियो में मैं आपको उसी की जानकारी देने वाला हूँ, कौन सी दवा आपको डालना है, कितनी मात्रा में डालना है और कब डालना है, किस प्रकार से डालना है, डालने का सही तरीका तो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों, मैं हूं Amarjeet और आप देख रहे हो आपका अपना YouTube channel Ayodhya top agriculture. दोस्तों, अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ऑल पर ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। एक और बात बता दूं किसान भाई, तो हमारे चैनल पर जो है खास करके टमाटर से रिलेटेड अच्छी से अच्छी जानकारी तत्काल के तत्काल ए टू जेड मिलती रहती है, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और हाँ, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिल जाएगा या फिर टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, तो जा कर के ज्वाइन कर लेना, जिससे कि आपको वीडियो में किसी प्रकार की दिक्कत आती है तो आप वहाँ से हमसे चैट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा नहीं करते हुए करते हैं स्टार्ट और आपको लेकर के चलते हैं जहाँ पर दवा को डालना है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं बता दूं तो ये जो दवा है आपको अपने पौधे की जड़ों के पास में इसका प्रयोग करना है, जड़ों में इस दवा को डालना है। तो किस अवस्था में पौधे को, पौधे की किस अवस्था में आपको ये दवा डालना है, तो चलिए आपको लेकर के चलते हैं, दिखाते हैं कि आपके पौधे की क्वालिटी किस तरह से होनी चाहिए जहाँ पर आपको दवा को डालना है। तो दोस्तों लेकर के आ चुके हैं हम आपके अपने जो है टमाटर के पौधे के पास। तो यहाँ पर देखिएगा ये जड़ें निकली हुई हैं और ध्यान रहे जहाँ पर आप लोग दवा का प्रयोग करिएगा तो वहाँ पर जड़ों के पास में खरपतवार न न रहे, नहीं तो जो दवा आप लोग डालोगे पौधे के पास, जड़ों के पास, तो वो जो है खरपतवार में ज़्यादा लगेगी और आपके टमाटर के पौधे में या फिर सब्जियों के पौधे में कम लगेगी। तो ये जो कल्ला आपको दिखाया मैं, नया नया गाछा निकला हुआ है, तो ये तेज़ी से विकास करेगा, ग्रोथ बढ़ेगा। यकीन नहीं होगा तो आप लोग डाल करके देख लीजिएगा। तो दोस्तों हम आपको लेकर के आ चुके हैं जहां पर दवा को घोलने का तरीका आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोग अपने टमाटर की लाइन गिन लीजिएगा, जितनी लाइन पर पौधे लगाए हुए हो आप तो उसको गिन लीजिएगा, या फिर अन्य फसल होगी तो उसकी भी लाइन आप लोग गिन लीजिएगा। गिनने के बाद जो है जितनी लाइनें होगी उतना गिलास आपको पानी ले लेना है। पानी लेने के बाद आपको फिर क्या करना है तो आप आगे वीडियो में बता रहे हैं। तो ये है एन पी के उन्नीस उन्नीस। तो आप लोग इसका प्रयोग जो है एक बीघे खेत में, एक से डेढ़ बीघे खेत में एक किलोग्राम का आपको इसका प्रयोग करना है। ये आर्च कंपनी का है और दो सौ पचास रुपये एम आर पी दिया गया है, लेकिन दो सौ बीस रुपये में ही ये मिला है। तो इसका प्रयोग आप लोग एक से डेढ़ बीघे खेत में कर सकते हो। तो पानी जो रहेगा हमारे हिसाब से, तो मैं जो है इस समय पर पंद्रह लीटर पानी ले लिया हूँ डेढ़ बीघे खेत के लिए।
तो ये जो है आप लोग अपनी लाइन के हिसाब से गिलास, उतना गिलास पानी इकट्ठा कर लीजिएगा। इसकी जगह पर आप किसी भी कंपनी का एन पी के यूज कर सकते। ये है ब्लैक गोल्ड। तो इसमें जो है ह्यूमिक एसिड की मात्रा जो है अट्ठानवे परसेंट है। आप लोग देख सकते हो ये पौधे की जड़ों जड़ों के पास अगर आप इसका प्रयोग करते हो तो इतना तेज़ी से पौधा जो है ग्रोथ करेगा, आपको यकीन भी नहीं होगा। ये काफ़ी महंगा है, आपको सात सौ रुपये में एक के जी मिल जाएगा, लेकिन बहुत ही अच्छी दवा है ये पौधे के ग्रोथ के लिए। तो मैं इसका प्रयोग कर रहा हूँ। इसके बाद आपको लेकर के आऊँगा, वीडियो दिखाऊँगा कितना तेज़ी से पौधा ग्रोथ किया है। तो ऐसे ही आपको घोलना है जैसे मैं घोल रहा हूँ। तो अब बात आती है किसान भाइयों की आप लोग जो है किस समय पर इस दवा को डाल सकते हो। तो डालने का सही तरीका आपको जब आप अपने पौधे की खेतों की सिंचाई कर रहे हो, जब खेतों की सिंचाई करना हो तो उसके जो है एक दिन पहले या फिर दो तीन घंटे पहले आपको इस दवा का प्रयोग करना है, ताकि जब आप पानी उसमें खेतों को पानी दे तो वो पानी के साथ साथ आपके पौधे की जड़ों में ये खाद अच्छी तरीके से जा सके, मिल सके। तो आपको लेकर के चलते हैं, डालने का तरीका बताते हैं। अच्छी तरह से कम से कम आपको आधे घंटे पहले इस दवा को घोलना है। तो आपको इसी प्रकार से देखिएगा जैसे मैं डाल रहा हूँ, इसी तरह से आपको भी डालना है एक एक गिलास। तो जो आप लोग दवा को घोले हुए थे एक बाल्टी में, तो उसके बाद आप उसी एक गिलास दवा एक नाली में जितना पानी लगेगा उसी हिसाब से आप लोग एक गिलास उस पानी में इस दवा को मिला लीजिएगा। इसके बाद उसी पानी को फिर से आप लोग अच्छी तरीके से डाल दीजिएगा, ताकि जो है दवा भी ना कम पड़े और अच्छी तरीके से ये छिड़काव भी हो सके। तो वीडियो अच्छी लगी दोस्तों तो लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। इसी प्रकार से खेती से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर देना। दोस्तों अगर आपको इस वीडियो में किसी भी प्रकार की दिक्कत आती है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, तो जा कर के व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लेना। वहाँ से भी आप हमसे चैट करके पूछ सकते हैं। वीडियो में कोई भी दिक्कत आती है, आपके किसी किसी प्रकार की प्रॉब्लम आती है, समझ में ना आता हो, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको तुरंत के तुरंत बताया जाएगा। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। जय जवान जय किसान।